नमस्कार दोस्तों, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों, ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेलों का समापन हो गया है और भारत के लिए यह बहुत सुखद रहा, क्योंकि भारतीय खिलाड़ियों ने सात स्वर्ण के साथ कुल उनतीस पदक जीतकर एक नया इतिहास रच दिया है। तो चलिए ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेलों से संबंधित उन महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं जिनकी परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। तो उन तथ्यों को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं यह कौन कौन सा संस्करण था। तो यह ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक का सत्रहवां संस्करण था। आपके परीक्षा की दृष्टि से प्रश्नों की शुरुआत यहीं से होती है, ठीक है। हम सिर्फ उन्हीं तथ्यों को लेकर आए हैं जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना सर्वाधिक है, इसलिए अंत तक हमारे वीडियो में बने रहिए और आने वाली परीक्षाओं में पेरिस पैरालंपिक से आने वाले किसी भी प्रश्न के लिए आपको कहीं भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे प्रश्नों के जवाब यहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये ग्रीष्मकालीन जो पैरालंपिक 2024 के खेल हुए, ये सत्रहवां संस्करण था, ठीक है ना। इसका आयोजन स्थल देख लेते हैं। आयोजन कब से कब तक हुआ, तो 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 के बीच इसका आयोजन हुआ और आयोजन स्थल था पेरिस, फ्रांस का पेरिस शहर इसका आयोजन स्थल था, ठीक है ना। चलिए इसका आदर्श वाक्य देख लेते हैं। गेम्स वाइड ओपन, बहुत इंपॉर्टेंट है आदर्श वाक्य, याद रखिएगा। एक तो आयोजन स्थल पेरिस और दूसरा आदर्श वाक्य गेम्स वाइड ओपन, ठीक है। इसका शुभंकर, शुभंकर था इसका पैरालंपिक फ्रिज, यह एक प्रकार की टोपी है, ठीक है। तो पैरालंपिक फ्रिज इसका शुभंकर था। कुल कितने खेल हुए इसमें, तो कुल जो है 22 खेलों को शामिल किया गया था पेरिस पैरालंपिक में और इन खेलों से संबंधित कुल पाँच सौ उनचास इवेंट हुए, ठीक है ना। तो 22 खेल और पाँच सौ उनचास इवेंट इसमें हुए, ठीक है ना। अब सबसे महत्वपूर्ण है कि इन 22 खेलों में भारत ने कुल कितने खेलों में हिस्सा लिया, तो भारत ने कुल 12 खेलों में हिस्सा लिया। 22 खेलों में सिर्फ 12 खेलों में भारत ने हिस्सा लिया, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा या कहीं नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना। देखिए इसके उद्घाटन स्थल का, उद्घाटन समारोह का आयोजन स्थल कहाँ था, तो ये प्लेस डेला कॉनकॉर्ड और चैप्स एलिसीज था, ठीक है ना। तो उद्घाटन समारोह का आयोजन स्थल प्लेस डेला कॉनकॉर्ड और चैप्स एलिसीज, और समापन समारोह का जो आयोजन स्थल था वह Stade de France stadium Paris, ठीक है ना। समापन समारोह का आयोजन स्थल कहाँ था, Stade de France stadium Paris था, ठीक है ना।
देखिए अगले तथ्य को देख लेते हैं। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे सुमित अंतिल, ये भाला फेंक खिलाड़ी हैं, और भाग्यश्री जाधव ये साठ फुट खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। तो उद्घाटन समारोह में जो भारत के ध्वजवाहक थे वह सुमित अंतिल थे, भाला फेंक, और भाग्यश्री जाधव साठ फुट, ठीक है ना। समापन समारोह में जो भारतीय ध्वजवाहक थे वो कौन थे? तो समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे प्रीतिपाल धाविका है और हरविंदर सिंह तीरंदाज हैं, ठीक है ना। तो प्रीतिपाल धाविका और हरविंदर सिंह तीरंदाज, इन्होंने तीरंदाजी में पहली बार किसी ने स्वर्ण पदक पाया है तो वह हरविंदर सिंह ने पाया है। हम आगे बताएंगे इनके बारे में, ठीक है ना। चलिए अगला तथ्य देखते हैं। भारत की तरफ से कुल कितने खिलाड़ी शामिल हुए? भारत की तरफ से शामिल खिलाड़ियों की संख्या कितनी थी? वो थी चौरासी खिलाड़ी शामिल हुए, जिसमें बावन पुरुष एवं बत्तीस महिलाएं थी, ठीक है। भारत की तरफ से कुल कितने से खिलाड़ी शामिल हुए? चौरासी खिलाड़ी शामिल हुए, जिसमें बावन पुरुष और बत्तीस महिला थी। इन चौरासी खिलाड़ियों में ने कितने खेलों में हिस्सा लिया? अभी हमने ऊपर आपको बताया, कुल बारह खेलों में हिस्सा लिया, ठीक है ना। देखिए इसको तथ्यवार क्रमबद्ध तरीके से तैयार किया गया है, आपको एक बार में ये चीजें तैयार हो जाएंगी। अगर दोबारा पढ़ने की जरूरत हो तो आप इसको दो तीन बार पढ़ के तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला तथ्य देख लेते हैं। भारत जो है तीन नए खेलों में शामिल हुआ। इसमें कितने? भारत तीन नए खेलों में शामिल हुआ। एक है पैरा साइकिलिंग, दूसरा है पैरा रोइंग और तीसरा है ब्लाइंड जूडो। तो ये तीन नए खेलों में भारत इस बार शामिल हुआ। यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत पेरिस पैरालंपिक में कितने नए खेलों में शामिल हुआ? तो एक पैरा साइकिलिंग में शामिल हुआ, दूसरा पैरा रोइंग में और तीसरा ब्लाइंड जूडो में, यानी तीन नए खेलों में शामिल हुआ, ठीक है ना। चलिए अगला तथ्य देखते हैं। भारत के सेफ्टी मिशन सत्यप्रकाश सांगवान थे, ठीक है ना। याद रखिएगा, भारत के सेफ्टी मिशन सत्यप्रकाश सांगवान थे, ठीक है ना। अगला तथ्य है, भारत का पहला मेडल जो है वह अवनी लेखरा निशानेबाज है, इन्होंने स्वर्ण पदक दिलाया, ठीक है ना। तो पहला मेडल किसने दिलाया? यह दिलाया अवनी लेखरा निशानेबाज है स्वर्ण पदक। खास बात यह है कि पिछले 2020 टोक्यो ओलंपिक में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था और इस बार भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। इस तरह से भारत की तरफ से ये पहली खिलाड़ी हैं जिन्होंने लगातार दो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इन्होंने 2020 में भी स्वर्ण पदक जीता था। तो अवनी लेखरा जो है ये पहला मेडल दिलाई भारत को इस पैरालंपिक में, ठीक है ना।
अंतिम मेडल जो है, सबसे देखिए सुखद क्या रहा कि अंतिम मेडल जो है वो नवदीप सिंह ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक के रूप में दिलाया। देखिए कितना सुखद अंत हुआ। भारत जो है इस पैरालंपिक में पहला पदक भी स्वर्ण पदक पाया था और अंतिम पदक नव, नवदीप सिंह ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक के रूप में दिलाया। तो भारत के लिए यह सुखद अंत हुआ, ठीक है ना। चलिए अगले महत्वपूर्ण तथ्य को देखते हैं। देखिए अब इसमें देख लेते हैं कि नंबर एक पे कौन सा देश रहा मेडल जीतने में। तो चाइना चौरानवे गोल्ड, छिहत्तर सिल्वर और पचास ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल 220 मेडल जीता चाइना, तो नंबर एक पे रहा, इसको एक नंबर पे रहा, ठीक है ना। फिर ग्रेट ब्रिटेन उनचास गोल्ड जीता, चौवालीस सिल्वर और इकतीस ब्रॉन्ज के साथ कुल 124 मेडल जीता दूसरे नंबर पे, ठीक है। तो चाइना नंबर एक पे कुल 220 मेडल के साथ, ग्रेट ब्रिटेन कुल 124 मेडल के साथ। अब इसमें ध्यान रखिएगा, गोल्ड मेडल की संख्या याद रखिएगा और टोटल मेडल की संख्या याद रखिएगा। तो चाइना ने कुल चौरानवे गोल्ड जीता और टोटल 220, और ग्रेट ब्रिटेन ने जो है 49 गोल्ड जीता है और टोटल 124 पदक जीते हैं, ठीक है ना। तो इन्हें याद रखिएगा। तीसरे स्थान पर यूएसए रहा। यूएसए ने जो है 36 गोल्ड जीता है, 42 सिल्वर और 27 ब्रॉन्ज, इस प्रकार कुल 105 पदक जीता है, ठीक है ना। अब देखिए भारत की सिचुएशन, भारत जो है कुल सात गोल्ड जीता है, यह भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है, और नौ सिल्वर पदक, तेरह ब्रॉन्ज मेडल जीता है और कुल उनतीस पदक जीता है। सबसे खास बात, अभी हाल ही में जो ओलंपिक 2024 यानी सामान्य लोगों का जो ओलंपिक 2024 हुआ, उसमें भारत ने एक भी गोल्ड मेडल नहीं जीता था, जबकि पैरालंपिक में भारत ने कुल सात गोल्ड मेडल जीता है, नौ सिल्वर मेडल जीता है और तेरह ब्रॉन्ज मेडल मिला के कुल उनतीस पदक जीता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यह भारत का सर गर्व से ऊंचा करने वाली बात है, ठीक है ना। तो इन खिलाड़ियों को बहुत बहुत बधाई, भारत को दुनिया में एक स्थान दिलाने के लिए बहुत बहुत बधाई, ठीक है। चलिए अगला तथ्य देखते हैं। वर्तमान में भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं देवेंद्र झाझड़िया। आपको याद होगा इन्होंने पिछले ओलंपिक में पदक जीता था। तो वर्तमान में ये पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष हैं देवेंद्र झाझड़िया, ठीक है, इन्हें भी याद रखिएगा। भारतीय पैरालंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? भारतीय पैरालंपिक समिति की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। इंपॉर्टेंट है, देखिए ये कथन कारण में प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारतीय पैरालंपिक की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई है और भारत ने इस, इस बार जो है कुल उनतीस मेडल जीते हैं। तो कथन, दोनों कथन सही हो जाएंगे। ऐसे प्रश्न बनाया जा सकता है, आप भी बना सकते हैं। तो भारतीय पैरालंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, ठीक है।
चलिए अगला तथ्य देख लेते हैं। 2028 में ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेल कहाँ होंगे? तो लॉस एंजलिस यूएसए में होंगे, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट है, ये जरूर पूछा जा सकता है कि 2028 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? तो लॉस एंजलिस यूएसए में होंगे, ठीक है ना। अब चलिए स्वर्ण पदक विजेताओं की, जो भारतीय पैरालंपिक खिलाड़ी हैं उनके, जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, उनके नाम जान लेते हैं। तो देखिए अवनी लेखरा, अवनी लेखरा शूटिंग में महिला 10 metre air rifle standing S H A one जो है ये पैरालंपिक खिलाड़ियों की एक श्रेणी है, तो आप इसे न भी याद करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, केवल इनके पदक याद रखिए और किस इवेंट में हिस्सा लिया था, कितने मीटर राइफल में या ऊंची कूद लंबी कूद, इतना याद रखिए, ठीक है ना। स्पेशलाइजेशन याद रखने की जरूरत नहीं है। तो अवनी लेखरा शूटिंग महिला 10 मीटर एयर राइफल स्टैंडिंग में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। अगले स्वर्ण पदक विजेता है नितेश कुमार। नितेश कुमार ने जो है बैडमिंटन पुरुष एस एल थ्री स्वर्ण पदक विजेता है, ठीक है। नितेश कुमार ने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता है पुरुष एकल में, ठीक है। अब आ जाते हैं सुमित अंतिल। सुमित अंतिल ने जो है एथलेटिक्स में पुरुषों के जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। तो सुमित अंतिल ने एथलेटिक्स में पुरुषों के जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता। अगला आ जाते हैं हरविंदर सिंह तीरंदाजी में, ठीक है ना। हरविंदर सिंह ने तीरंदाजी में पुरुष में इंडिविजुअल रिकर्व ओपन में स्वर्ण पदक जीता है। खास बात यह है कि पहली बार भारत को तीरंदाजी पैरा, पैरालंपिक के तीरंदाजी खेल में जो है स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न जरूर पूछा जा सकता है कि पहली बार तीरंदाजी में भारत को पदक दिलाने वाले खिलाड़ी का नाम क्या है, उस पैरालंपिक खिलाड़ी का क्या नाम है, तो वो है हरविंदर सिंह, याद रखिएगा। और यह जो है समापन समारोह में ये झंडा मतलब समापन समारोह में ध्वजवाहक भी थे, ठीक है ना। चलिए अगला तथ्य देख लेते हैं। धर्मवीर, धर्मवीर ने एथलेटिक्स में पुरुष एकल थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। छठवें खिलाड़ी हैं स्वर्ण पदक विजेता प्रवीण कुमार, इन्होंने एथलेटिक्स में पुरुष हाई जंप में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। हाई जंप में है, याद रखिएगा, प्रवीण कुमार एथलेटिक्स पुरुष हाई जंप में स्वर्ण पदक जीता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगला देख लेते हैं नवदीप सिंह। देखिए इन्होंने जो है आखिरी पदक समापन समारोह का दिलाया। नवदीप सिंह एथलेटिक्स में है और इन्होंने पुरुष भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना।
अब चलिए रजत पदक विजेताओं की लिस्ट देख लेते हैं। देखिए रजत पदक जीता है मनीष नरवाल, शूटिंग पुरुष 10 मीटर एयर पिस्टल में रजत पदक जीता है, ठीक है। फिर निषाद कुमार हो गए, निषाद कुमार ने एथलेटिक्स पुरुष हाई जंप में रजत पदक जीता है, ठीक है ना, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर अगले हो गए योगेश कथूनिया। योगेश कथूनिया ने जो है एथलेटिक्स पुरुष डिस्कस थ्रो में रजत पदक जीता है, ठीक है। अगले खिलाड़ी हैं थुलासिमाथी मुरुगेशन। थुलासिमाथी मुरुगेशन है, इन्होंने बैडमिंटन महिला एकल में रजत पदक जीता है, ठीक है। फिर बारहवें खिलाड़ी हैं सुहास यतिराज, इन्होंने बैडमिंटन में पुरुष एकल में रजत पदक जीता है। आप इनको जानते होंगे, इन ये जो है इनका नाम है सुहास यलवाई, ये लिखते हैं क्या, सुहास यलवाई इनका नाम है, सुहास यतिराज भी कहते हैं इन्हें। ये आईएएस अधिकारी हैं, ठीक है ना, ये आईएएस अधिकारी हैं वर्तमान में यूपी कैडर के। और ये बैडमिंटन के नंबर पैरा बैडमिंटन के नंबर एक के खिलाड़ी हैं दुनिया के। और इन्होंने पिछले टोक्यो ओलंपिक में भी रजत पदक जीता था। कब? टोक्यो ओलंपिक में भी इन्होंने रजत पदक जीता था, ठीक है। और इस ओलंपिक में भी इन्होंने रजत पदक जीता, यानी इन्होंने अपने पिछले पदक की सुरक्षा इस बार कर ली है, ठीक है ना। तो इन्हें याद रखिएगा, ये जरूर पूछे जा सकते हैं क्योंकि यूपी कैडर के आईएएस अधिकारी हैं और डीएम रहे हैं कई जिलों के। तो सुहास यलवाई, इन्होंने रजत पदक जीता है, ठीक है। और 2020 टोक्यो ओलंपिक में भी इन्होंने रजत पदक जीता था, ठीक। चलिए अगले खिलाड़ी देख लेते हैं, शरद कुमार। शरद कुमार जो है एथलेटिक्स में पुरुष ऊंची कूद में रजत पदक जीता है, ठीक है ना। अगले खिलाड़ी हैं अजीत सिंह। अजीत सिंह ने एथलेटिक्स में पुरुष भाला फेंक में रजत पदक जीता है, ठीक है ना। चलिए अगले खिलाड़ी को देख लेते हैं, सचिन खिलारी। इनका नाम ही है खिलारी, तो सचिन खिलारी एथलेटिक्स में पुरुष साठ फुट में रजत पदक जीता है, ठीक है ना। सचिन खिलारी ने एथलेटिक्स में पुरुष साठ फुट में रजत पदक जीता है। अगले रजत पदक विजेता हैं प्रणव सूरमा। प्रणव सूरमा ने एथलेटिक्स में पुरुष क्लब थ्रो में रजत पदक जीता है। किसमें जीता है? एथलेटिक्स में पुरुष क्लब थ्रो में रजत पदक जीता है प्रणव सूरमा ने, ठीक है ना। चलिए अब कांस्य पदक विजेताओं की लिस्ट देख लेते हैं। देखिए कांस्य पदक विजेताओं में है मोना अग्रवाल, इन्होंने शूटिंग में महिला 10 मीटर एयर राइफल स्टैंडिंग में कांस्य पदक जीता है। मोना अग्रवाल शूटिंग महिला 10 मीटर एयर राइफल स्टैंडिंग कांस्य पदक। अगले कांस्य पदक विजेता है प्रीतिपाल। तो प्रीतिपाल ने जो है एथलेटिक्स में महिला 100 मीटर में।
कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। एथलेटिक्स महिला 100 मीटर दौड़ में इन्होंने कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। यहाँ 100 मीटर दौड़ दौड़ लिख देते हैं, ठीक है ना। यहाँ इन्होंने कांस्य पदक जीता है, ठीक। अगले कांस्य पदक विजेता है रुबीना फ्रांसिस। कौन है? रुबीना फ्रांसिस। शूटिंग में इन्होंने महिला 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। दोस्तों इन महत्वपूर्ण तथ्यों को आप नोट कर लीजिएगा और अगर नोट न कर पाए तो इन तथ्यों को हम अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल देते हैं, आप वहां जुड़ जाइए और अपने व्हाट्सएप चैनल पे भी इसको डालेंगे जो इनका Exam Conquers के नाम से है, और टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप इसे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी सुविधा अनुसार उसे बार-बार दोहरा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आने वाली परीक्षाओं में यहाँ से दो, दो से तीन प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए अगले रजत पदक विजेता को देख लेते हैं, प्रीतिपाल। प्रीतिपाल ने एथलेटिक्स महिला 200 मीटर में भी कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। टी थर्टी फाइव में कांस्य पदक इन्होंने जीता है। 100 मीटर और 200 मीटर, देखिए प्रीतिपाल ने जो है 100 मीटर और 200 मीटर दोनों में जो है कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है और ये है दौड़, ठीक है। अब चलिए अगले कांस्य पदक विजेता को देख लेते हैं, मनीषा रामदास। इन्होंने बैडमिंटन में महिला एकल कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। महिला एकल बैडमिंटन में मनीषा रामदास ने कांस्य पदक जीता है। अगले कांस्य पदक विजेता है राकेश कुमार। राकेश कुमार शीतल देवी आर्चरी मिश्रित टीम कंपाउंड ओपन में कांस्य पदक जीता है। देखिए इन्होंने मिश्रित ओपन में मिश्रित टीम में जीता है राकेश कुमार और शीतल देवी ने आर्चरी में जीता है कांस्य पदक, ठीक है ना, तीरंदाजी में। अगले महत्वपूर्ण कांस्य पदक विजेता है मिथ्या श्री सिवान, बैडमिंटन में इन्होंने जीता है महिला एकल में कांस्य पदक। मिथ्या श्री सिवान बैडमिंटन महिला एकल कांस्य पदक जीता है, ठीक। अगले खिलाड़ी हैं दीप्ति जीवन जी। कौन है? दीप्ति जीवन जी। इन्होंने एथलेटिक्स में महिला 400 मीटर में कांस्य पदक जीता है। टी ट्वेंटी है, महिला 400 मीटर टी ट्वेंटी में कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। अब आ जाइए मरियप्पन थंगावेलु। मरियप्पन थंगावेलु ने एथलेटिक्स पुरुष ऊंची कूद में कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें नोट करिएगा। मरियप्पन थंगावेलु ने एथलेटिक्स पुरुष ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री में कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना।
अब देखिए पेरिस, अब ये थे अभी तक के विजेताओं के नाम। अब देखिए पेरिस पैरालंपिक के लिए जो है कुछ महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं, ठीक है। इन्हें आप ध्यान से पढ़िएगा और अगर अवसर लगे तो नोट कर लीजिएगा। अगर नोट न कर पाइए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप चाहें तो व्हाट्सएप पे Exam Conquers के नाम से एक चैनल बना हुआ है और वहां से भी ज्वाइन करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए पेरिस पैरालंपिक खेलों में भारत के लिए दो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो वह अवनी लेखरा। इन्होंने पिछले ओलंपिक में यानी टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भी स्वर्ण पदक जीता था और इस बार भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रखिएगा। दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है पेरिस पैरालंपिक 2024 में हरविंदर सिंह, नाम याद रखिएगा हरविंदर सिंह, स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पैरा एथलीट बन गए। ये किस खेल से संबंधित हैं? तो तीरंदाजी से, ठीक है ना। तो तीरंदाजी में स्वर्ण पदक दिलाने वाले पहले खिलाड़ी कौन है भारत को जिन्होंने स्वर्ण पदक दिलाया? तो हरविंदर सिंह है। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीरंदाजी में पहली बार स्वर्ण पदक भारत को मिला है पुरुष पैरालंपिक में, वो पैरालंपिक खेलों में। अब देखिए पेरिस पैरालंपिक 2024 में नितेश कुमार ने पैरा बैडमिंटन पुरुष एकल एस एल थ्री स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है। किसने जीता है? नितेश कुमार ने। किसमें? पैरा बैडमिंटन में जीता है, ठीक है, स्वर्ण पदक। चलिए अगला महत्वपूर्ण तथ्य है सुमित अंतिल ने पुरुषों की भाला फेंक एफ सिक्सटी फोर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। सुमित अंतिल ने पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता। अब चलिए अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। शरद कुमार ने पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। किसने जीता है? शरद कुमार ने। किसमें जीता है? ऊंची कूद में जीता है, ठीक है ना, रजत पदक। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। भारत के सचिन सर्जेराव खिलारी ने पुरुषों की साठ फुट या फोर्टी सिक्स स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। किसने? सचिन सर्जेराव खिलारी ने किस साठ फुट में जो है रजत पदक जीता है, ठीक। चलिए अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। सुहास यतिराज, सुहास यतिराज ने पेरिस 2024 पैरालंपिक में पुरुष एकल एस एल फोर श्रेणी में रजत पदक जीता है। इनका संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है, ठीक है ना। तो सुहास एलवाई जैसे हमने आपको बताया ये आईएएस अधिकारी हैं यूपी कैडर के और कई जिलों में ये डीएम रह चुके हैं, ठीक है।
इन्होंने जो है ये पैरा बैड, बैडमिंटन में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी भी हैं और इन्होंने पिछले टोक्यो ओलंपिक में भी रजत पदक जीता था और इस बार पेरिस पैरालंपिक में भी इन्होंने रजत पदक जीता है। याद रखिएगा क्योंकि ये एक आईएएस अधिकारी भी हैं, ठीक है ना, और यूपी कैडर के हैं, इसलिए यूपी में होने वाली परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। आठवें महत्वपूर्ण तथ्य को देख लेते हैं। प्रीति पाल ने महिलाओं की टी थर्टी फाइव सौ मीटर रेस स्पर्धा और टी थर्टी फाइव दो सौ मीटर स्पर्धा में कौन सा पदक जीतकर इतिहास रचा है? तो कांस्य पदक। तो देख लीजिए, इन्होंने दो पदक जीता है, दो कांस्य पदक जीता है और दोनों जो है टी थर्टी फाइव सौ मीटर रेस स्पर्धा में और टी थर्टी फाइव दो सौ मीटर स्पर्धा में इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो एक साथ इन्होंने दो पदक जीता, समझे ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको प्रीति पाल को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले महत्वपूर्ण तथ्य को देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के निषाद कुमार ने पुरुषों की ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन श्रेणी में भारत के लिए तीसरा और देश के लिए कुल सातवां कौन सा पदक जीता है? रजत पदक, ठीक है। तो निषाद कुमार कहाँ के रहने वाले हैं? हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। इन्होंने पुरुषों की ऊंची कूद याद रखिएगा, ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन श्रेणी में भारत के लिए तीसरा और देश के लिए कुल सातवां कौन सा पदक जीता है? रजत पदक, ठीक है। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। पेरिस पैरालंपिक 2024 में उत्तर प्रदेश के प्रवीण कुमार ने ऊंची कूद टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक जीता। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, ठीक है। तो स्टेट स्पेशल में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। पेरिस पैरालंपिक 2024 में उत्तर प्रदेश के प्रवीण कुमार ने ऊंची कूद टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। नवदीप सिंह ने जेवलिन थ्रो एफ फोर्टी वन वर्ग में कौन सा मेडल जीता? तो गोल्ड मेडल जीता और यह भारत का आखिरी पदक था। तो भारत ने शुरुआत भी गोल्ड से की थी और अंत भी गोल्ड से किया, ठीक है। तो नवदीप सिंह ने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। 2024 पैरालंपिक में मनीष नरवाल ने किस खेल से खेल में भारत को चौथा मेडल रजत पदक के रूप में दिलाया? तो शूटिंग में दिलाया, ठीक है। तो मनीष नरवाल को अगर पूछा जाए किस खेल से संबंधित है तो शूटिंग से संबंधित है और इन्होंने रजत पदक जीता है, ठीक है ना। चलिए अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। धर्मवीर ने किस खेल में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है? तो क्लब थ्रो में, ठीक है। धर्मवीर ने किस खेल में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया? तो क्लब थ्रो में गोल्ड मेडल दिलाया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये जो तथ्य थे ये हमारे पेरिस पैरालंपिक से संबंधित जो महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्य थे उनका कलेक्शन था। हमने सिर्फ उन्हीं तथ्यों को इसमें शामिल किया है जिनके परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है। आपने देखा होगा हमने हर महत्वपूर्ण खिलाड़ी और उनसे संबंधित खेल और जीते हुए पदक के बारे में चर्चा किया। तो जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो सारे आपके सामने हैं। आने वाली परीक्षाओं में यहाँ से दो से तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। आप इन तथ्यों को बार-बार दोहराते रहिए। अगर आप इन तथ्यों को नोट नहीं करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और टेलीग्राम चैनल पे हम इस पीडीएफ को डाल देंगे, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी सुविधा अनुसार एक दो बार इसे दोहरा के तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और दोस्तों, अगर आप आर ओ आर ओ परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आपको प्री परीक्षा को लेकर, प्री परीक्षा में सफलता को लेकर कोई शंका है, संदेह है और आपके अंदर कोई मतलब घबराहट है, तो उसको दूर करने के लिए हमने एक वीडियो डाला है कि कैसे तीन महीने में हम आर ओ आर ओ की परीक्षा को क्रैक कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को जरूर देख लीजिए, क्योंकि उसमें परफेक्ट तथ्यों सहित बताया गया है कि कितना पढ़ लेने से और किन-किन विषयों को पढ़ लेने से आप हंड्रेड परसेंट बचे हुए समय में प्री परीक्षा को क्वालिफाई कर सकते हैं। अगर आज तक आपने कुछ नहीं पढ़ा तो आज से पढ़ना शुरू कर दीजिए और उस वीडियो को जरूर देखिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि अगर कोई भी नई अपडेट हो तो आपको सबसे पहले मिले। अब मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए तथ्य के साथ। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।